हलो दोस्तो स्वागत है आप लोग का All Much Phone की एक और नहीं वीडियो में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Realme X50 के बारे में जिने दोस्तो Realme X50 हमारे पास आ चुका है और दोस्तो इसे मैंने लगा तार 2-3 दिन यूज किया है और दोस्तो इस पे मैंने काफी सार एक्टिविटीज की है और 2-3 घंटे 5G भी खेला है तो दोस्तो मैं आपको experience share करने वाला हूँ कि ये phone कैसा perform कर रहा है और दोस्तो इस phone को हम compare करेंगे रेडमी के 30 से तो दोस्तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप इस वीडियो को like कीजिएगा अपने दोस्तो के साथ share कीजिएगा और दोस्तो अगर आप ऐसा ही टाइप के content देखना चाहते हैं तो आपका हमारे चैनल को चेक कीजिए अगर आपका हमारे चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा तो वीडियो स्टाइट करते हैं जी यहां दोस्तो रियल्मी एक स्विफ्टी चाइना में लॉंच हो चुका है और बहुत ही जल्द इंडिया में भी लॉंच होने वाला है तो दोस्तो सबसे पहले हम बात करते हैं डिजाइन और बिल्ट क्वाल इस फोन में 6.5 इंच का IPS LCD डिस्प्ले देखने को मिलता है जो कि 120Hz रिफ्रेस्ट के साथ आता है तो दोस्तो अब बात कर लेते हैं इस फोन की डिस्प्ले की तो दोस्तो आपको इस फोन में देखने को मिलता है 6.57 इंच का IPS LCD स्क्रीन जो की 83.9 परसेंट स्क्रीन टू देखने को मिलता है और इस स्क्रीन के रिफ्रेस्ट रेट की बात करें जो कि 120Hz तो दोस्तो अब बात कर लेते हैं इस फोन की हार्डवेर की तो दोस्तो आपको इस फोन में एक बहुत ही नया हार्डवेर देखने को मिलता है Qualcomm का Snapdragon 765G जो की 7 नैनोमीट और फिल्फेक्ट ट देखने को मिलता है और 6 energy efficient core देखने को मिलता है जो कि 1.8 GHz का Aero 475 Silver पर रन करते हैं इसके लागा दोस्तो आपको इस फोन में Adreno का 620 GPU देखने को मिलता है जो कि एक काफी अच्छा combination है अब दोस्तो अगर इस CPU को compare करें दोस्तो हम Snapdragon 835 से तो दोस्तो यह CPU लगबग उसके बर आबर का performance देता है क्योंकि इसमें आपको एक prime core देखने को मिलता है इसके लागा दोस्तो आपको इस phone में 3 variant देखने मिलेंगे 8GB RAM, 6GB RAM और 12GB RAM और दोस्तो इसमें आपको 128GB storage और 256GB storage के साथ आएगा UFS 2.1 storage मिलेगा आपको अब दोस्तो अगर camera की बात करते हैं दोस्तो camera आप आपको quad camera का setup देखने मिलता है 64MP का main sensor जो की 1.8 aperture के साथ आता है और 12MP का telephoto lens जो की 2X optical zoom के साथ आता है इसके लागा 8MP का ultrawide sensor, 2MP का micro sensor और साथी साथ दोस्तो आप इस phone में 4K video को record कर सकते हो 30fps में और 1080p video को record कर सकते हो 60fps में इसके लागा दोस्तो आपको इस phone में देखने मि देखने मिलता है gyro electronic image stabilization, so दोस्तो जब हम camera review करेंगे तब पता चले गया यह stabilization कैसा काम करता है इसके लागा दोस्तो अगर selfie camera के बात कर दोस्तो 12 selfie camera देखने मिलता है punch hole display में 16MP का main sensor जो की f2.0 aperture के साथ आता है और 8MP का ultrawide sensor इसमें भी आप 1080p video को record कर सकते हो 30fps में और इसमें भ देखने को मिल जाते है और साथ ही साथ fingerprint sensor देखने को मिलता है जो कि side mountain है इसके लागा दोस्तो आपको इस phone में 4200 image की battery देखने को मिलती है जो की fast charging के support के साथ आता है और 30W के fast charger आपको box में ही देखने को मिल जाते है दोस्तो realme का दावा है कि 30 minute में यह 70% charge कर देता है और दो दोस्तो वो flash charge 4 point के support के साथ आता है दोस्तो आपको यह phone 2 color में देखने को मिलेगे एक glacier और एक polar color में तो दोस्तो अब बात करते हैं इस phone की price to performance ratio की तो दोस्तो price की बात करते हैं तो दोस्तो price काफी ज्यादा हाई है कि कि 240,000 रुपय में इस से काफी बढ़िया phone देखने को मि मिल जाता है और दोस्तो इस phone में हमने PUBG लगबग 2-3 घंडे खेले थे दोस्तो आपको PUBG में in-game setting देखने को मिल जाते है स्मूद पर extreme और HDR पर ultra setting देखने को मिल जाता है दोस्तो गेम काफी अच्छा चल रहा था लेकिन दोस्तो वहीं आपको 50 FPS ही देखने को मिल जात रहा था स्मूद और extreme graphics पर minor से आपको थोड़े बहुत लाइक देखने को मिल रहे थे तो दोस्तो ये था Realme X50 के quick review उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ कीजिए और comment में बताए कि आपको ये वीडियो क्यासा लगा और दोस्तों अगर आप ऐसे ही टेप की content देखना चाहते हैं तो आप हमारे चानल को चेक कीजिए अगर आपको हमारे चानल पसंद है तो सब्सक्राइब कीजिएगा तो वीडियो को देखने के लिए बहुत बह तक यू गुडबाए टेक केर